इस जगेह में लिथी भगवान विश्णू को शाप से मुक्ती पूरी दुनिया में केवल एक देश ही हिंदू राष्ट्र है वो नेपाल है भारत में जहां काफी सारे मंदिर है वही नेपाल भी इस मामले में पीछे नहीं है नेपाल के चुंग गाव में एक मंदिर है जिसको पूरे विश्व में चंगुनारायन मंदिर के नाम से जानते है इस मंदिर के पीछे एक और आने कथा है कि प्राचीन समय में एक चरवाहा सुदर्शन नामक ब्रह्मन की गाय को चराने के लिए चुंग नामक गाव में लेकर जाता था गाय वहाँ पर चरते हुए एक पेड के नीचे चली जाती थी जब वह शाम को घर पर आती तो उस गाय का दूध आधा ही निकलता था जब कुछ दिनों तक ऐसा हुआ चरवाहा और ब्रह्मन दोनों गाय के पीछे उस गाव में गए और उन्होंने देखा कि एक बालक उस गाय का दूध पी रहा है दूध पीने के बाद वह बालक एक पेड में जाकर छिप गया तो गुष्पसे में दोनों ने उस पेड को काच दिया पेड के कटने पर उसमें सिख खून आने लगा तो वो दोनों पश्चा ताप करने लगे उनको लगा उनके हाथों किसी का खून हो गया है लेकिन जब उनके सामने भगवान विश्णू अव्तरेत हुए और उनको समझाया कि उन्होंने किसी को मारा नहीं बल्कि उनको श्राप से मुक्ती दिलाई है उस जगै को पवित्र मान कर वे उस जगै की पूजा करने लगे बाद में लिछवी समराट के समय में वहाँ पर राजा हरिदत वर्मा ने उंची पहाडी की चोटी पर चंगुनारायन मंदिर का निर्मान करवाया लेकिन जंगल में आग लगने की वज़े से वे नश्ट हो गया था इसका पुन निर्मान करवाया गया इस मंदिर को यूनेसको ने विश्व दरोहर की सूची में जगैर दी है